क्या आप करेले का जूस पी के अपने diabetes को कंट्रोल कर सकते हैं? क्या आप methi दाना खा के diabetes को कंट्रोल कर सकते हैं? क्या आप पनीर के फूल लेकर diabetes को कंट्रोल कर सकते हैं? जी हाँ, मैं हूं Dr. Nivedita और आज इस video में मैं आपके इन्हीं सारे प्रश्नों के जवाब दूंगी। जब हम बात करते हैं diabetes की तो ये सिंपल सी इन्फॉर्मेशन है कि diabetes में आपके ब्लड में शुगर बढ़ी हुई होती है, जो आपका शरीर यूटिलाइज नहीं कर पा रहा होता है, जिसकी वजह से ये शुगर लगातार बढ़ी हुई रहती है। ये दोनों ही तरह की diabetes में मिलती है, type 1 diabetes की बात करें या type 2 diabetes की बात करें। जब हम बात करते हैं कि diabetes को कंट्रोल करना है तो उसके लिए आप एलोपैथिक फिजिशियन के पास जाएं या आयुर्वेदिक फिजिशियंस के पास जाएं, आपको मेडिसिन सजेस्ट की जाती है। उसके साथ में आपको कई बार ये आपने मुझे भी कहते हुए सुना होगा या आपने कई बार ऐसे, अ, वीडियोस देखे होंगे या इन्फॉर्मेशन आपको मिली होगी कि आप करेले का जूस लें या आप methi के दाने का पानी लें या आप paneer doda के पानी को सुबह लें और आपकी diabetes को आप कंट्रोल ही नहीं रिवर्स भी कर पाएंगे। जी हाँ, ये बिल्कुल सही बात है, लेकिन आप ये बात ध्यान रखें, जब भी हम diabetes की बात करते हैं तो सिर्फ आपको किसी एक चीज़ पे डिपेंडेंट नहीं रहना है और आपको ये भी समझना है कि ये एक lifestyle disorder है और lifestyle disorder को लाइफस्टाइल ठीक करके ही ठीक किया जा सकता है। यानी कि आपने अगर खाने पीने में बदलाव नहीं किया, आपने अगर अपना उठने का पैटर्न, सोने का पैटर्न, एक्सरसाइज का पैटर्न ठीक नहीं किया, अगर आपने अपनी जो भी स्लीपिंग हैबिट्स हैं उनको नहीं सुधारा, आपने स्ट्रेस में कमी नहीं की, आप जो खा रहे हैं उसको आपने सोच समझ के नहीं खाया, आपने बहुत लंबी फास्टिंग की और एक बार में बहुत सारा कार्ब्स ले लिया, या फिर आपने बहुत जो खाने की चॉइसेस है तली हुई हैं, भुनी हुई हैं, या फिर आपने बहुत ज़्यादा, अ, मीठा खाते हैं आप, तो क्या आप सोचते हैं ऐसा कि सिर्फ करेले का जूस लेके या सिर्फ methi के दाने के पानी को लेके या फिर सिर्फ paneer doda के पानी को लेके आप अपनी शुगर को कंट्रोल कर सकते हैं? जी हाँ, ये video मैं इसी विषय में बना रही हूँ। कई बार हमारे पास कई पेशेंट आते हैं और वो ये कंप्लेन करते हैं कि मैं कई टाइम से करेले का जूस लेता हूँ, मैं कई टाइम से methi का पानी पीता हूँ, दिन में 2 बार paneer doda का पानी लेता हूँ, लेकिन फिर भी मेरी शुगर कंट्रोल नहीं है। जब उनकी हम हिस्ट्री लेते हैं, कंप्लीट डिटेल्स में जानने की कोशिश करते हैं कि इनकी दिनचर्या क्या है, तो ना तो उसमें कोई फिजिकल एक्टिविटी होती है, स्ट्रेस पैटर्न बहुत ज़्यादा होता है, खाने के टाइम का कुछ व्यवस्था नहीं होती, या तो सुबह लेट उठ के बहुत जल्दी खा लेते हैं या बहुत जल्दी उठ के बहुत लेट खा रहे होते हैं। उसी के साथ में खाने में उनका चयन सही नहीं होता, रोटी, चावल, आलू, शकरकंद, इस तरीके की चीज़ें उनकी लाइफस्टाइल में बहुत ज़्यादा और बार-बार आ रही होती हैं। तो ये video में मैं आपको यही समझाना चाहती हूँ कि किसी एक चीज़ को आप अपने बात को ना पकड़ें कि मैं सिर्फ करेले का जूस लेके ही अपनी diabetes को ठीक कर लूँगा, क्योंकि यहाँ पे सभी चीज़ों की इक्वल इम्पॉर्टेंस है।
जब हम बात कर रहे हैं एलोपैथिक मेडिसिन की, तो अगर आपकी शुगर अनकंट्रोल्ड है और वो हमसे भी कंट्रोल नहीं हो रही है, तो हम कई बार खुद भी सजेस्ट करते हैं कि अभी फ़िलहाल के लिए आप अपनी एलोपैथिक मेडिसिन कंट्रोल में रखने के लिए अपनी शुगर को इनकॉर्पोरेट रखें, धीरे धीरे हम उसे टेपर डाउन करेंगे। सिमिलरली हम आयुर्वेदिक मेडिसिन को भी इनकॉर्पोरेट करते हैं और हम उतना ही इक्वल इंपॉर्टेंस देते हैं कि आप एक्सरसाइज भी कीजिए, अपने डाइट पे भी ध्यान दीजिए, नींद भी ठीक रखिए और अपने स्ट्रेस को कम कीजिए। तो जब आपको डायबिटीज़ डायग्नोज होती है तो इस बात को ध्यान रखिए कि ये एक lifestyle disorder है और आपको अपनी लाइफस्टाइल में चेंजेस लाकर ही इसको आप ठीक कर सकते हैं। अगर आपको डायबिटीज़ से संबंधित कोई भी प्रश्न है, कोई भी क्वेश्चन आपके दिमाग में आ रहा है, आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और कोई भी स्टेप आप अपने आप ना लें, जैसे कि अगर आप मेडिसिन्स ले रहे हैं, आप करेले का जूस भी साथ में ले रहे हैं, तो आप ज़रूर से चेक करें कि आपकी शुगर लेवल कहीं ड्रॉप तो नहीं हो रही है, क्योंकि इसमें आपकी मेडिसिन्स को इम्प्रोवाइज़ करने का बहुत ज़्यादा रोल होता है। मेडिसिन्स को कम करना, ज़्यादा करना, ये बार बार चेक करना होता है जब भी आप कोई नई मेडिसिन्स इनकॉर्पोरेट कर रहे होते हैं। तो तो अगर आपको डायबिटीज़ से संबंधित कोई भी समस्या है, आप जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, तो हमें कॉल करके या फिर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। मैं और मेरी टीम पूरी तरीके से कोशिश करेगी आपकी हेल्प करने की। नमस्कार।